ह्वारी था टैस्टेक्ट को प्लेस करना पलेस क्रेंगे अपनी इस इस प्लेस करने हैं यहां पर यह हमें शूओ कर रहा है कि यह जो फाइल है हमारे format में place नहीं हो सकती, कुछ ऐसा होता है कि हमारे पास कुछ version नहीं और पुराने होते हैं जिसमें हम इसको place नहीं कर सकते, बट जैसे अगर आपके बस version नहीं है तो आप उसमें automatically इस word file को place कर सकते हो, जैसे आप place बटन, इस बटन के उपर click करने के बाद आप जब इसको place कर लेंगे, place करने के बाद आप यहाँ से file को भी choose कर सकते हो, for example, जैसे हमारी docs file है तो हम इसको place करते हैं जहांपर हमारी वो file पढ़ी है, हम इसको open कर लेते हैं, desktop पे means that कि अभी हमारे पास जैसे कोई file नहीं है, अगर आपके पास word की कोई भी file बनी हुई होएगी तो आप उसको place करोगे, place करने के बाद आपको एक dialogue box आएगा, जिसमें आपको यह कुछ options आएगी table to the content, index, like that, आपके पास यह options आएगी, वो by default आपको checked मिलेंगी आप उनको changes नहीं करोगे, changes ना करने के बाद आप क्या करोगे, आपके पास एक और option आएगी, remove the formatting अगर आप उस box के उपर ticker sign कर देते हो, तो आप जो formatting करोगे, वो आप उसमें changes करके, आप उसको show कर सकते हो और जब हम उसको ok के उपर click कर देंगे, तो आपके पास इस तरीके करा जो text है, वो आपके यहाँ पर show हो जाएगा, means that कि आप अपने word file को यहाँ पर illustrator में भी paste कर सकते हैं, तो आज के tutorial में हमने text को place करना सीखा, कि हम एक word की file से Adobe Illustrator में हम उसको कैसे paste करते हैं, thank you झाल झाल झाल